जैनगर लाइव में आपका स्वागत है जैनगर के अधिकारियों ने बताया कि जिस प्रकार से नेपाल के जल अधिग्रहन क्षेत्रों में तेज बारिश हो रही है। उस हिसाब से कमला की जल स्थर में और व्रिधी हुने की संभावना है। कमला की आठों फारटक का खोल दिया गया है। हर साल हजारों प्रामीन कमला में आने वाली बार से बुरी तरह से प्रभावित होते हैं। निपाल के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि निपाल के जल अधिवरहन क्षेत्रों में विगत कुछ दिनों से लगातार भारी बारिश चारी है, जिसके वज़ें से कमला समेत अन्य नदियों की जल स्तर बढ़ रहा है. जैनगर के स्टियों शंकर शरण उमी अपर स्टियों गोविंद कुमार एवं सियों संतोष कुमार ने संबंदित विभागिया अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिये हैं. बता दे की नदी का कटाव होने से कई घर कमला में समा जाते हैं कमला की कोख में बसी उप्त गाउं में एक दरजन से अधिक घर कमला की मुहाने पर है. जल स्तर और बढ़ने एवं कटाव होने की स्थिती में कई घर कमला में समा सकती है. नदी किनारे बसे लोग बार्ड को लेकर डरे एवं सहमें हुए हैं इस आज भी लोगों की आखों से पिछले साल की प्रलयकारी बार्ड का तबाही का ममजल उज़ल नहीं हुआ है 13 जुलाई 2019 को आई भयानक बार्ड ने अपनी पिछली सारी रेकर्ड को तोड़ दिया था हुआ है